जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षा कंपटीशन क्लासेस में। दोस्तों आज की इस video में हम आर्मी रैली भर्ती 2020 की बात करेंगे और दोस्तों इस video के माध्यम से आपको एक और नई आर्मी रैली भर्ती के बारे में पूरी जानकारी दोस्तों डिटेल से देंगे। दोस्तों जिस भर्ती के बारे में आपको बताना है तो हम बता दें कि यह भर्ती 9 से 20 जनवरी 2020 के बीच में होगी और इसके लिए दोस्तों आप ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट दोस्तों 24 दिसंबर है। 24 दिसंबर तक दोस्तों आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों आपको इसको डिटेल्स इसका पूरा नोटिफिकेशन दिखा देते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन की बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को चालू कर लें, जिससे दोस्तों आपको आर्मी से संबंधित पूरी जानकारी मिलती रहे। दोस्तों आप भारत के किसी भी राज्य से हों, जिस राज्य की भर्ती निकलती है तो उसके बारे में दोस्तों हम पूरी जानकारी डिटेल से देते हैं। इसलिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन के बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन चालू कर लें। अब चलिए दोस्तों आपको पूरा नोटिफिकेशन डिटेल से दिखा देते हैं किस किस डिस्ट्रिक्ट की भर्ती है और किस राज्य के लिए भर्ती है। आप दोस्तों देख लीजिए ये पूरा नोटिफिकेशन है। दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हम video के नीचे एक लिंक देंगे अपने WhatsApp group का, तो उस ग्रुप में आप जुड़ जाइएगा, तो वहाँ दोस्तों हम इस पीडीएफ को शेयर कर देंगे। सबसे पहले दोस्तों अगर भर्ती की बात करें तो इसमें सोल्जर जीडी की भर्ती है, जिसमें दोस्तों साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक के अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। अगर दोस्तों इनकी डेट ऑफ बर्थ की बात करें दोस्तों तो इनका जन्म एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से एक अप्रैल दो हज़ार दो के बीच में हुआ हो। और दोस्तों हाइट की बात करें तो मात्र दोस्तों एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और वेट की बात करें दोस्तों तो 48 किलोग्राम होना चाहिए। और चेस्ट की दोस्तों बात करें तो नॉर्मल 77 होना चाहिए और दोस्तों फुलाने के बाद बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी दोस्तों 5 सेंटीमीटर फूलना अनिवार्य है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं योग्यता की, तो जो भर्ती जो जीडी में जाना चाहता है दोस्तों दसवीं पास होना चाहिए और दोस्तों दसवीं में उनके 45% मार्क्स अनिवार्य हैं और दोस्तों प्रत्येक सब्जेक्ट में 33% मार्क्स होना चाहिए। दोस्तों हम आपको बता दें कि हम आर्मी भर्ती के लिए योग्यता के ऊपर पहले ही video बना दिए हैं कि कौन कौन से अभ्यर्थी कौन कौन से अभ्यर्थी किस ट्रेड में जा सकते हैं, कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए। और दोस्तों डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के ऊपर पहले ही video बना दिए हैं, तो दोनों video दोस्तों हम video के नीचे लिंक दे देंगे, तो आप वहां से देख लीजिएगा। नहीं तो दोस्तों जैसे ही video समाप्त होगा तो योग्यता वाला दोस्तों video और दोस्तों डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वाला video आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा, तो आप दोनों video को देख लीजिएगा। अब दोस्तों इसमें अगली भर्ती की बात कर लेते हैं तो दोस्तों इसमें क्लर्क की भर्ती है। दोस्तों साढ़े सत्रह से साढ़े तेईस साढ़े सत्रह से दोस्तों तेईस साल तक के अभ्यर्थी भर्ती में भाग ले सकते हैं। और दोस्तों बात करें तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे से एक अप्रैल दो हज़ार दो के बीच इनका जन्म हुआ हो। और हाइट की बात करें दोस्तों तो क्लर्क में एक सौ बासठ सेंटीमीटर लिया है। और दोस्तों अगर वेट की बात करें तो अड़तालीस किलोग्राम होना चाहिए। और दोस्तों चेस्ट नॉर्मल दोस्तों आपको बता दिया कि सतहत्तर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए और फूलने के बाद दोस्तों बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए। अब दोस्तों जिन अभ्यर्थियों को क्लर्क में जाना है तो उनके लिए हम बता दें कि बारहवीं पास होने चाहिए और दोस्तों बारहवीं में उनके साठ परसेंट होने चाहिए। आप यहाँ अच्छे से देख लें, आर्ट, कॉमर्स और साइंस ग्रुप से होने चाहिए, साठ परसेंट होने चाहिए। और दोस्तों प्रत्येक सब्जेक्ट में दोस्तों उनके पचास परसेंट मार्क्स अनिवार्य हैं। दोस्तों आपको बता दें कि इसमें टोटल दो ही ट्रेड की वैकेंसी निकली है। दोस्तों इसमें जीडी और क्लर्क की वैकेंसी निकलती निकली दोस्तों, ट्रेडमैन, नर्सिंग असिस्टेंट और दोस्तों टेक्निकल की वैकेंसी नहीं निकली है। अब दोस्तों चलिए देख लेते हैं कि आखिर ये वैकेंसी कहाँ है और दोस्तों भर्ती कहाँ जाना है। तो भर्ती के लिए दोस्तों आप देख लीजिए कि इंदिरा गांधी स्पोर्ट स्टेडियम और ऊना में दोस्तों दोस्तों ये Himachal Pradesh में है और दोस्तों 9 जनवरी से दोस्तों 20 जनवरी के बीच में जाना है। अब दोस्तों नीचे देख लीजिए किस किस डिस्ट्रिक्ट के अभ्यर्थी जा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप देख लीजिए कि दोस्तों हमीरपुर, बिलासपुर एंड दोस्तों ऊना डिस्ट्रिक्ट के अभ्यर्थी जा सकते हैं। और दोस्तों जो वैकेंसी है Himachal Pradesh के अभ्यर्थियों के लिए है और 9 जनवरी से दोस्तों 20 जनवरी के बीच में दोस्तों आपकी वैकेंसी होनी है। दोस्तों इस video में इतनी जानकारी देनी थी। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और योग्यता के लिए दोस्तों हम पहले ही video बना दिए हैं। और दोस्तों डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कि भर्ती में कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है तो आपकी स्क्रीन के आ गया होगा, तो आप उस video को क्लिक करके देख लीजिएगा।